बंगश काल में ही कुछ princely state भी मौजूद थी, जो सफलतापूर्वक अपना कार्य कर रही थी। मुख्यतः दो थी स्टेट तिरवा व ठठिया स्टेट। ठठिया स्टेट अंग्रेजों के खिलाफ बागी हो चुकी थी। इसका जिक्र हम पहले कर चुके हैं। आज हम तिरवा स्टेट के बारे बात करेंगे। कन्नौज के राजा जयचंद सन 1190 में रीवा से प्रथम राजपूत बघेल परिवार यहाँ आकर बसा, लेकिन तिरवा राज परिवार की असल वंशावली हरहर दास 1627 या पुत्र धर्मदास से प्रारंभ होती है, जो सत्रहवीं शताब्दी के अंत में यहाँ आकर बस गए। राजा अभी दो वर्ष के थे, अतः अपनी मां के अधीन तिरवा स्टेट के मुखिया घोषित किए गए। mutiny के बाद एक कोर्ट वार्ड के अधीन बालिग होने पर राजा तिरवा घोषित हुए। फर्रुखाबाद के 126 गांव व मैनपुरी, इटावा और कानपुर के अन्य अनेकों गांव इनकी स्टेट अधीन आते थे। राजा डेढ़ लाख रुपया तिरवा स्टेट से रेवेन्यू अदा करते थे। राजा उदित नारायण सिंह के बाद पुत्र राजा दुर्गा नारायण सिंह तिरवा स्टेट के आखिरी राजा थे। ईरविन द्वारा लिखित फतेहगढ़ और mutiny में तिरवा राज्य परिवार का अंग्रेजों को सहयोग विषय पर प्रकाश डाला है। अठारह सौ सत्तावन में इलाके में विद्रोहियों की जब्त जमीनें राजा तिरवा व अन्य जमींदारों को बेंच दी जाती थी। फिर भी princely state tirwa का शिक्षा के विकास में राजा का योगदान कम कर नहीं आंका जा सकता। फतेहगढ़ व तिरवा में डीएन डिग्री कॉलेज राजा दुर्गा नारायण सिंह के नाम कॉलेज स्थापित किए गए। कुंवर दिग्विजय नारायण सिंह पौत्र राजा दुर्गा नारायण सिंह विंटेज कारों के बेहद शौकीन थे। उनके पास रेयर रोल्स रॉय कार थी। वे vintage car rally association Lucknow के अध्यक्ष थे। इसी परिवार के S N Singh vintage rally के जाने माने फोटोग्राफर रहे हैं। सोलहवीं शताब्दी में राजा तिरवा ने सिद्धदायिनी तथा मनोकामना पूर्ण करने वाली अन्नपूर्णा देवी मंदिर का निर्माण कराया था। शुरू में मंदिर में अंदर जाकर केवल राज परिवार के लोग ही पूजन कर सकते हैं। मंदिर के अंदर कीर या श्रीयंत्र लगा है, जिसके चरण स्पर्श करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। मूर्ति के दोनों ओर विभिन्न अवतारों की मूर्तियां लगी है। संपूर्ण मंदिर के बाहरी आवरण पर शिखर तक भव्य दक्षिण भारतीय मूर्तियां मंदिर की शोभा बढ़ा रही है। अन्नपूर्णा देवी मंदिर अब ऐतिहासिक नगर कन्नौज के प्रसिद्ध मंदिरों में से एक है। अन्नपूर्णा देवी पोषण के लिए एक हिंदू देवी पार्वती का एक रूप है। पौराणिक हिंदू धर्म के अनुसार महागौरी देवी दुर्गा का आठवां रूप है। रंग में सफेद, अति सुंदर, सफेद कपड़े पहनने वाली सफेद बैल की सवारी करती अन्नपूर्णा देवी, जिसकी पूजा अर्चना करने दूर दूर चारों ओर से श्रद्धालु आते हैं। सरकारी अवहेलना व अनदेखी की वजह से यह क्षेत्र पर्यटन से वंचित है। ठहरने के लिए होटल व आने जाने की उचित व्यवस्था होने पर बाहरी दर्शनार्थियों को आकर्षित किया जा सकता है।